नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं fiza kazmi. उत्तर प्रदेश में मौसम का मिजाज बदलने के साथ साथ 2022 के विधानसभा चुनाव की सियासी तपिश बढ़ने लगी है। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पूर्वांचल के तीन दिन के दौरे पर पहुंचे हैं। सपा प्रमुख पहले जौनपुर में अपने परंपरागत वोट मुस्लिम और यादवों को साधते नजर आए, तो शाम को वाराणसी में संकट मोचन मंदिर में अखिलेश माथा टेक कर सॉफ्ट हिंदुत्व के जरिए हिंदू वोटबैंक को सियासी संदेश देने की कवायद करते दिखे। वहीं अब आज उन्होंने विंध्य पर्वत की गोद में बसे मिर्जापुर में पार्टी प्रशिक्षण शिविर में अपने कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र दिया, जबकि शनिवार को वाराणसी में वो संत रविदास मंदिर जाकर सूबे के दलित समुदाय को साधने की कोशिश करते दिखाई देंगे। अखिलेश यादव के इस दौरे के कई मायने निकाले जा रहे हैं। वो इसीलिए क्योंकि कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा लगातार यूपी में अपनी पार्टी को मजबूती देने में लगी हैं। हाल ही में हुए प्रियंका गांधी के दौरों ने विपक्षी पार्टियों की मुसीबत पहले ही बढ़ा रखी है। इसी को लेकर अब सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने भी मोर्चा संभाल लिया है। जी हां, जौनपुर में यादव और मुस्लिम समुदाय को साधते नजर आए अखिलेश यादव जौनपुर के बक्शा थाने में पुलिस हिरासत में मरने वाले किशन यादव के परिजनों से मुलाकात करके उनके दुख को बांटते दिखे और इंसाफ दिलाने का भरोसा भी जताया। इसके बाद मछलीपुर शहर में चार बार विधायक रहे स्वर्गीय ज्वाला यादव और जौनपुर सदर से विधायक रहे हाजी अफजाल के शोक संतप्त परिवार से भी भेंट की और अपनी संवेदनाओं को प्रकट किया। इस तरह से सपा प्रमुख जौनपुर दौरे के जरिए अपने कोर वोट बैंक को सियासी संदेश देने की फिराक में है। पूर्वांचल दौरे पर पहुंचे अखिलेश यादव ने गुरुवार को वाराणसी के संकट मोचन मंदिर में दर्शन पूजन किया और वहां एक घंटा बिताया। संकट मोचन मंदिर में शाम की आरती शुरू होने के पहले मंदिर में प्रवेश किया। इस दौरान उन्होंने मंदिर में न केवल दर्शन पूजन किया बल्कि मंदिर में महंत प्रोफेसर विश्वम्भर नाथ मिश्र के साथ बंद कमरे में मुलाकात की। इस दौरान संकट मोचन मंदिर की ओर से पूर्व मुख्यमंत्री को लंका दहन का फोटो और प्रसाद भेंट किया गया। अखिलेश यादव के साथ मंदिर के महंत पंडित विश्वम्भर नाथ मिश्र की बातचीत हुई। महंत ने बताया कि अखिलेश ने कहा है कि हनुमान जी आशीर्वाद देते तो प्रदेश की सेवा करना चाहता हूं। इस पर इन्हें संकट कटे मिटे सब पीरा जपत निरंतर हनुमान बलबीरा का मंत्र दिया। दर्शन पूजन के अलावा बनारस कैसे बदल रहा है, इस पर बातचीत हुई। पहली बार अखिलेश यहाँ संकट मोचन मंदिर में प्रवेश कर गए हैं। वहीं अखिलेश यादव को मिर्जापुर में सपा प्रशिक्षण शिविर के माध्यम से शक्ति धाम में चुनावी गणित तैयार किया जाएगा। इस शिविर में विंध्याचल मंडल के पंद्रह सौ कार्यकर्ताओं ने भाग लिया है। प्रशिक्षण ट्रेनरों के जरिए कार्यकर्ताओं और नेताओं को राजनीति के गुर सुनाई देंगे। काशी और प्रयाग के बीच गंगा नदी के किनारे बसा मिर्जापुर जिला शक्ति का केंद्र माना जाता है। मां विंध्यवासिनी यहीं पर विराजमान है। ऐसे में सपा प्रमुख माता के दरबार में माथा टेक कर हिंदू समुदाय को सियासी संदेश देने की कवायद भी करेंगे। आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने चार साल पहले सूबे की सत्ता गंवाने और डेढ़ साल पहले लोकसभा चुनाव में करारी मात खाने के बाद से अपनी सियासी रणनीति में बदलाव किया है। बीजेपी के हार्ड हिंदुत्व के जवाब में सॉफ्ट हिंदुत्व की राह पर अपने कदम बढ़ाते वो नजर आ रहे हैं। 15 दिसंबर 2020 को अखिलेश यादव ने अयोध्या में जहाँ राम मंदिर बन रहा है वहाँ का दौरा किया और अपनी पार्टी द्वारा किए गए धार्मिक कार्यों को गिनाने की कोशिश की। इसके बाद से अखिलेश लगातार मंदिरों को चक्कर लगा रहे हैं। इसी साल 8 जनवरी को वो चित्रकूट के लक्ष्मण पहाड़ी मंदिर पहुंचे और कामदगिरि मंदिर के परिक्रमा करते दिखाई दिए। इसी कड़ी में लगातार जहां भी जा रहे हैं वो प्रमुख मंदिरों में दर्शन करते साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं। अखिलेश यादव पूर्वांचल के दौरे के अंतिम दिन मिर्जापुर से वापसी करते समय पीएम मोदी के दुर्ग वाराणसी में रविदास मंदिर जाकर कांग्रेस के दलित एजेंडे को पुख्ता करने की पहल करेंगे। सपा प्रमुख शनिवार को वाराणसी के सीआर गोवर्धनपुर में स्थित संत रविदास मंदिर पहुंचेंगे। मंदिर में दर्शन पूजन के बाद संत निरंजन दास के दर्शन को मुख्य मंच देंगे। अखिलेश के संत रविदास मंदिर दौरे के जरिए सपा के सूबे के दलित समुदाय को साधने की रणनीति मानी जा रही है। सूबे में करीब 22 फीसदी दलित मतदाता हैं, जिसमें बड़ी तादाद संत रविदास के प्रति काफी आस्था रखती है। ऐसे में अखिलेश यादव यहां से सूबे के दलित समुदाय को सियासी संदेश देने की कोशिश में है। इन सब परे अखिलेश यादव सूबे की सत्ता को हासिल करने के लिए हर दांव आजमा रहे हैं। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है और उनके बयान से भी लगाया जा सकता है। हाल ही में अखिलेश यादव ने अपने बयान में साफ कर दिया था कि वो राज्य में किसी भी बड़ी पार्टी से गठबंधन नहीं करेंगे। 2022 के विधानसभा चुनाव में गठबंधन की बात पर अखिलेश यादव ने कहा कि सभी छोटे दलों के लिए Samajwadi Party के साथ गठबंधन के रास्ते खुले हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री ने स्टेडियम का नाम बदलने की बात पर सरकार पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि वो अपने नाम पर स्टेडियम बनवा रहे हैं, जिन्हें खेलना तक नहीं आता। हम अगर स्टेडियम बनवाएंगे तो खेलने के लिए बनाएंगे। वहीं हाल ही में अखिलेश और चंद्रशेखर की आजाद नजदीकियों को देखकर सूबे की सियासत में इस बात के कयास लगाए जा रहे थे कि चंद्रशेखर जल्द ही सपा का हिस्सा बन सकते हैं। ये बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि भीम आर्मी प्रमुख चंद्रशेखर आजाद के अखिलेश यादव से अब तक तीन बार मुलाकात हो चुकी है और ये मुलाकात पश्चिमी यूपी के नए बनते समीकरण की ओर इशारा कर रही है। इसी को लेकर चंद्रशेखर ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा है कि बीजेपी के खिलाफ एक बड़ा गठबंधन होना चाहिए ताकि बिहार की तरह दोबारा यूपी नहीं दोहराया जाए।
ऐसे में सभी दलों को एक साथ आना चाहिए। साथ ही चंद्रशेखर ने कहा कि एक बड़े गठबंधन को बनाने के लिए जिद को छोड़ना होगा कि मुख्यमंत्री वही होंगे या उनकी पार्टी का। सूबे में जब तक मुख्यमंत्री पद का मोह नेता और पार्टियां नहीं छोड़ेंगे तब तक विपक्षी एकता नहीं हो सकेगी। चंद्रशेखर ने साफ कर दिया कि पंचायत चुनाव पूरी ताकत से अपनी पार्टी के बैनर पर लड़ेंगे। उन्होंने कहा कि अगले तीन महीने में हमारा बूथ स्तर तक गठबंधन तैयार होगा और हम दिखाएंगे कि बहुजन समाज किसके साथ है। फिलहाल मैं इसी के लिए काम करता रहूंगा। उन्होंने कहा कि हमारी साझा कोशिश ये होगी कि 2022 में एक मजबूत सरकार बने। मजबूत सरकार का मतलब ये हुआ कि सरकार मजबूर होगी तो वो तानाशाही नहीं होगी। हम मजबूर सरकार इसलिए चाहते हैं कि सरकार तानाशाह ना बने और लोगों का शोषण ना हो। विपक्ष की कोई साझा सरकार बनी तो वो मजबूर सरकार होगी, फिर किसी की प्रताड़ना नहीं की जाएगी। लेकिन अब देखना होगा कि आगामी विधानसभा चुनाव में क्या अखिलेश यादव चंद्रशेखर के साथ मिलकर यूपी की सत्ता हासिल कर पाते हैं और क्या अखिलेश का पूर्वांचल दौरा उनकी सियासी जमीन को मजबूत कर पाता है। ये तो खैर आगामी विधानसभा चुनाव का माहौल ही बताएगा। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए SPN9news के साथ।